हेलो फ्रेंड्स, आज Lauki Raita बनाऊंगी मैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये एक लौकी ली है, तो आप अपने हिसाब से ले, आपको मतलब कितनी चाहिए क्वांटिटी में। तो पहले हम इसको अच्छी तरह से छील लेंगे पूरा इसको, क्योंकि छील के फिर हमने इसको grind करना है। तो सारा छिलका इसका अच्छी तरह से उतार लें। ये मैंने छील लिया है, तो अभी हम लोग इसको एक कद्दूकस से कद्दूकस करेंगे। आपने ये आपकी मर्ज़ी है, आपने मोटे वाली साइड से इसको कद्दूकस करना है या बारीक वाली साइड से करना है, ये आपकी मर्ज़ी है। तो मैं थोड़ी जो मोटे वाली साइड है ना, तो वहाँ से कद्दूकस कर रही हूँ। तो इसका मेरा ऑलमोस्ट कद्दूकस हो चुका है। अभी मैं एक पैन, मैंने पैन लिया है, तो इसमें ये सारा जो मैंने कद्दूकस किया है तो इस पैन में डाल के इसको boil करना है, क्योंकि जो इसका Lauki Raita होता है ना, तो ये, क्योंकि इसको boil करके बनाते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये मैंने सारा एक पैन में डाल लिया है। तो अभी ये देखो, एक पानी डाल के, पानी मतलब इतना डालें कि सारा ना नीचे तक, नीचे मतलब पूरा वो पूरा कवर हो जाए। ये देखिए इतना पानी डाला है। तो अभी मैं गैस ऑन कर रही हूँ, तो गैस के ऊपर इसको उबलने के रख के लिए रखेंगे। तो तब तक, जब तक वो मेरा boil हो रहा है, तो मैं इसके लिए एक मसाला तैयार करूँगी। कभी भी बनाए रायता तो उसमें लहसुन और अदरक और हरी मिर्च पीस के ज़रूर डालें और मुझे बताएं कि आपने जो बनाया है हरी मिर्च अदरक डाल के और लहसुन डाल के बनाया तो उसका टेस्ट कैसे बना। अगर अदरक आप लहसुन, आपको लहसुन का टेस्ट अगर नहीं अच्छा लगता तो आप उसको स्किप कर दें, ना डालें, लेकिन अदरक और हरी मिर्च ज़रूर डालें। जब भी रायता बनाएं ना, किसी भी टाइप का रायता हो तो उसमें ज़रूर ट्राई करें एक बार ना हरी मिर्च और अदरक। चाहे सिंपल दही भी खाना तो उसमें आप अदरक हरी मिर्च डाल के नमक बस डालो, थोड़ा सा मसाला डाल के बनाओ, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए मैंने पीस लिया है और ये मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बारीक है। तो इतने बस आपने रखना है। तो इसको अभी मैं एक, एक साइड पे रख लेती हूँ। तो चलें सबसे पहले हम लोग क्या है दही बनाना शुरू करते हैं, ठीक है। ये मैंने दही लिया, दही तो आप अपने हिसाब से लेके आप नहीं ज़्यादा कितना यूज़ करना, कितना दही रखना है, ठीक है। तो ये देखो मैं पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है ना इसका, वो हरी मिर्च और अदरक का। तो मैं ये अभी बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने जो ये पीसा है, हरी मिर्च अदरक पीसी है मैंने, मैंने वो डाल दिया है इसके अंदर। ये देखिए जब वो मैंने घिया उबलने के लिए रखा था, ये ऑलमोस्ट मेरा भुन, भुन उबल चुका है। ये मैंने ज़्यादा से ज़्यादा सात मिनट boil किया होगा इसको। गैस मैंने बंद कर दिया। तब तक क्या हम लोग जो दही है ना इसमें सारे मसाले वगैरह मिक्स कर लेंगे। ये मैंने नमक डाला है इसमें, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, कम ज़्यादा जितना जैसे आप पसंद करते हो। ये मैंने धनिया पाउडर डाला है, क्योंकि धनिया पाउडर का टेस्ट बड़ा अच्छा रहता है। ये मैंने गरम मसाले का आधा चम्मच डाला है, क्योंकि वो हम लोग रायता बना रहे हैं ना, ये थोड़ी लाल मिर्च डाली है। कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा वो जी तिखी नहीं है तो मैंने सिर्फ ऐसे कलर देने के लिए डाल दिया है। तो अभी मैं थोड़ा सा सारा जो मसाला है इसको करूँ, इस, इसको मिक्स कर लेंगे। ये मैंने थोड़ी सी काली मिर्च डाली है इसके अंदर, क्योंकि दही है ना तो काली मिर्च थोड़ी डाल लें वैसे ये, क्योंकि इसका कौन सा इतना टेस्ट तीखा है तो ज़रूर डालें इसके अंदर। चलो जी, सारे मसाले डाले हैं ना मैंने, अभी इसको मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि जब मैं घिया डालूँगी तो कई बार क्या ऐसे होता है, घिया डालना हो तो ऐसे मिक्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो पहले हम आप जब भी रायता बनाए ना तो सारा नमक जी सारा कुछ डाल के ना पहले आप इस रायते को बना लें, सारा मिक्स कर लें। तो उसके तो उसके बाद ही ना आप वो जो आपने घिया डालना हो, घी वाले रायता हो, जब बूंदी रायता, कुछ भी किसी का भी रायता बनाते हो ना, पहले ये सारे मसाले डाल के ना अपने दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लें, उसके बाद ही आप डालें, तो मेरे ख्याल से अच्छा रहेगा। बाकी सबका अपने अपना बनाने का तरीका होता है, लाइक मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ। ये घिया ना थोड़ा ठंडा हो चुका है, तो अभी मैं इसको एक छाननी में ना छान लूँगी, क्योंकि इसका जो पानी है सारा निकाल देंगे हम लोग। और और इसके ऊपर थोड़ा ठंडा पानी डाल के ठंडा पानी डालेंगे ताकि वो है थोड़ा ठंडा, क्योंकि दही में मिक्स करना है तो ठंडे पानी से इसको अच्छी तरह से, ये ठंडा पानी ऐसा करो कटोरी में डालो तो उसमें डाल के आप कर लो, नहीं तो ऐसे धो लो, थोड़ा ठंडा करके फिर आप यूज़ करें इसको। ये देखो ये थोड़ा ठंडा हो गया, तो अभी मैं इसका पानी निकाल के साइड पे रख रही हूँ। तो पानी, क्योंकि पानी निकालना पड़ेगा कि नहीं, पहले क्या हम लोग सारा पानी इसका निकाल लेंगे। ये देखिए ऐसे अच्छी तरह से दबा के ये घी का ना पूरा पानी निकाल लें। ये देखो ऐसे दबा दबा के पानी निकालें इसका, क्योंकि इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जब हम लोग दही में डालेंगे ना तो अगर इसके अंदर पानी होगा कोई तो कोई टेस्ट नहीं आएगा इसका, ठीक है। तो सारा इसको अच्छी तरह से निचोड़ के एक साइड पे रख लें। ये देखिए मैंने सारा पानी इसका निकाल दिया है, तो अभी मैंने एक प्लेट में इसको रख लिया, सारे घिया को, घिया का पानी निकाल के। तो अभी मैं इसको, हम लोग इसको दही में मिक्स करेंगे। अभी जो घी का पानी निकाला है तो सभी मैं इसको सारे घी को दही के अंदर डाल दूँ। ये देखिए सारा जितना भी मैंने घी का पानी निकाला था तो अब इसको मैं दही में मिक्स कर रही हूँ। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें, इसे ऐसे पूरा हिला हिला के इसको पूरा मिक्स कर लें, ताकि जो घिया हमारा है दही के अंदर ना मिक्स हो जाए और पूरा टेस्ट आ जाए इसमें। ऐसे हिला हिला के इसको अच्छी तरह से मिक्स करें।
ये देखिए हमारा कितना अच्छा मिक्स हो गया है। ये देखिए इसके अंदर मिक्स हो गया है। तो अभी क्या मैं इसको, जो मैंने हरा धनिया काटा था तो उससे गार्निश कर लें, तो फिर सर्व करें इसको। बहुत ही टेस्टी बनता है हरा धनिया डाल के, फिर इसको खाएं। तो आप ये मेरा पूरा अभी रेडी हो गया। तो अभी आप, आपको ना कटोरी में डाल के बताती हूँ। ये देखिए कितना थिक बना है और कितना अच्छा भी लग रहा है ना बना हुआ। तो आप ना एक बार ज़रूर बनाएं और मुझे बताएं। ये ना बहुत ही टेस्टी बनता है। गर्मियों में तो ये घिया का जो रायता खाना ना बड़ा ही अच्छा होता है। तो आप ज़रूर बनाएं, खाएं और अपनी फैमिली को भी खिलाएं। ये कितना अच्छा, ये देखिए जब मैं दिखा रही हूँ। तो आप मुझे कमेंट्स करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसे लगी है। वीडियो को शेयर भी करें और लाइक भी करें।